नमस्कार बागवान भाइयों, आज एक और जानकारी आपके समक्ष लेकर उपस्थित हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी बागवान भाइयों को जानकारी अच्छी लगेगी। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी आपके सुझाव होंगे तो कृपया कमेंट बॉक्स पे हम मुझे ज़रूर लिख कर भेजें। आज हम बात करने जा रहे हैं हमारी पुरानी पॉलिनेटर वैरायटी गोल्डन के बारे में। ये एक पुरानी ट्रेडिशनल वैरायटी रॉयल के प्लांट में लगी एक गोल्डन की ग्राफ्ट है। इसमें आप फ्रूट देख रहे हैं। आज ट्वेंटी सिक्स ऑफ़ अगस्त को जो है इसका हार्वेस्ट हो रहा है। मैक्सिमम ग्राफ्ट से जो है, वैसे तो पॉलिनेटर जो हमारी ग्राफ्ट होती है, पॉलिनेटर जो प्लांट होता है, उसमें फ्रूट सेट के बाद जो है जब जब फ्लावरिंग हो जाती है और फ्रूट सेट हो जाता है, उसके बाद जो है उसका जो फ्रूट है उसको जो है थिनिंग कर देनी चाहिए होती है, उसका, उसको जो है पूरा उतार देना चाहिए होता है। परंतु मैक्सिमम मैं जो है, मैक्सिमम मैं जो है इनको रहने देता हूँ, क्योंकि जो ये गोल्डन है एक तो बहुत ही पुरानी वैरायटी है और ये इससे जो है इसका जो टेस्ट है विटामिन सी से भरपूर और शेल्फ लाइफ काफ़ी अच्छी होने के कारण जो मुझे ये फ्रूट जो है बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं इनको रहने देता हूँ। तो ये देखिए इसमें बिल्कुल पूरा रस भरा हुआ है और अभी बढ़िया खट्टा सेब है। तो जैसे जैसे ये येलो होगा, पीला होगा, वैसे वैसे जो है ये पकना शुरू हो जाएगा। तो बागवान भाइयों, आज वीडियो बनाने का मकसद यही है कि नई वैरायटीज़ पे भी आप जाएँ, क्योंकि उनके मार्केट प्राइस आपको अच्छे मिल रहे हैं, लेकिन अपनी जो पुरानी वैरायटीज़ है उनको भी आप जो है ख़त्म ना करें, उनको भी बचा कर रखें, उस पर भी काम करते रहें, क्योंकि इन पुरानी वैरायटियों का भी अपना ही मज़ा है। तो आज आपको इस वीडियो के माध्यम से यही एक संदेश देना जा रहा हूँ कि अपनी पुरानी वैरायटीज़ को भी ना छोड़ें और नई वैरायटीज़ को भी लगाएं। ऐसा नहीं है कि उनको ना लगाएं, क्योंकि जो पुरानी वैरायटीज़ है उनका, उनकी जगह जो आज बहुत सारी पॉलिनेटर वैरायटीज़ और रेड डिलीशियस वैरायटीज़ ने ले ली है, जिसका बागवान भाइयों को फ़ायदा भी काफ़ी अत्यधिक मात्रा में हो रहा है और प्रोडक्शन में भी वो काफ़ी अच्छी है और साथ ही साथ प्राइस भी उनके अच्छे मिल रहे हैं मार्केट के लिहाज से। आगे डिमांड भी काफ़ी ज़्यादा है हाई कलर स्ट्रेन की। लेकिन जो ये पुरानी वैरायटीज़ है, अगर इन पर हम काम करना छोड़ देंगे तो ये एक, ये जो है विलुप्त हो जाएंगी और फिर जो है इनको ढूंढ पाना असंभव है, इसलिए इन पर भी काम करते रहें। तो ये देखिए गोल्डन, गोल्डन का जो है साइज़, हर एक चीज़ काफ़ी अच्छी है। इसमें इसकी एक ये पहचान है, ये जो है गोल्डन में जो है हल्के से ब्राउन ब्राउन कलर के धब्बे रहते हैं। शुरू में काफ़ी हरा रहता है और बाद बाद में ये पीला पड़ना शुरू हो जाता है और उस टाइम जो है इसमें मिठास आ जाती है। पहले ये खट्टा बहुत ज़्यादा रहेगा, विटामिन सी से भरपूर, और बाद में जो है ये मीठा हो जाता है तो खाने में। तो बागवान भाइयों, आज जानकारी शेयर करने का मकसद यही है कि अपनी अपने ऑर्चर्ड में नई वैरायटीज़ को आप अवश्य लगाएँ, उन पर काम करें, अच्छी मेहनत करें, अच्छी आमदनी हासिल करें, अच्छे अच्छे दामों में बेचें। लेकिन जो पुरानी वैरायटीज़ है उनको भी बिल्कुल समाप्त ना करें, थोड़ा उनमें भी आप ध्यान दें और थोड़ा उनको भी आगे चलाते रहें, ताकि हमारे जो पुराने जो बुज़ुर्ग जो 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 है इस पे काम करते थे, उनकी यादों में जो है ये हमारा हमारे साथ ये जो भी वैरायटीज़ है, ट्रेडिशनल वैरायटीज़ ये हमारे साथ बनी रहे। इसी उम्मीद के साथ आज की ये वीडियो बना रहा हूँ, इसी संदेश के साथ आपकी आपके समक्ष ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि इसमें हार्वेस्ट अब अगस्त के महीने में कर रहा हूँ। इसकी सेल्फ लाइफ भी काफ़ी अच्छी है इस सेब की। और वैसे तो पॉलिनेटर का काम यही है कि फ्लावरिंग फ्लावरिंग से जो है डिलीशियस वैरायटीज़ सेट हो जाएं और जो फ्रूट्स उसमें लगे हैं ग्राफ्ट में उसको निकाल दें, और ताकि नेक्स्ट ईयर जो है उसमें काफ़ी अच्छे फ्लावर आए। और क्योंकि अगर आप फ्रूट ज़्यादा लगेंगे तो जो बीमा है वो टूटता है इस तरह से, और अगले साल के लिए जो है पॉलिनेशन जो है अच्छे से नहीं हो पाती है। इसलिए परंतु मैं ज़्यादातर रहने देता हूँ, क्योंकि मुझे ये गोल्डन का जो सेब है ये बहुत ही अच्छा लगता है, सेल्फ लाइफ और टेस्ट के हिसाब से काफ़ी अच्छा रहता है ये। इसको आप मार्केट में भी भेज सकते हैं, बेच सकते हैं। हालांकि इसकी मार्केट प्राइस सब काफ़ी घट चुके हैं नए वैरायटीज़ आने के कारण, जिसमें ग्रेनी स्मिथ पिंक लेडी हो गया आपका, बहुत सारी वैरायटीज़, गाला सीज, ये बहुत सारी वैरायटीज़ के कारण जो है इसका मार्केट प्राइस डाउन हो गया है। लेकिन फिर भी ये इसकी अपनी ही एक पहचान है। और साथ ही साथ जो हमारा रॉयल का रॉयल प्रजाति है पुरानी ट्रेडिशनल, उस पर भी आपने काम करते रहना है, उसको भी नहीं छोड़ना है सीडलिंग पे। तो नई वैरायटीज़ के साथ साथ रॉयल को भी आगे ले जाना है, ताकि हमारा जो ट्रेडिशनल है वो भी साथों साथ जो है हमारे हमारे बीच रहे। तो बागवान भाइयों, आज जानकारी शेयर कर, करने का मकसद यही है कि अपने ऑर्चर्ड में पुरानी वैरायटीज़ के भी कुछ एक प्लांट्स रहने दें, उन पे भी काम करते रहें। ये देखिए हल्के ब्राउन धब्बे मैंने बताया था आपको शुरू में, हल्के ब्राउन धब्बे जो है इसका एक इसकी एक पहचान, ये गोल्डन की पहचान है। ये देखिए बागवान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सुझाव ज़रूर दें। Thank you.